बहुत सारे लोग मुझसे पुछते हैं कि हमारे टर्टल फूड में और जो नॉर्मल दुकानों में मिलता है टर्टल फूड में क्या फरक है फरक बहुत सारे हैं ठीक है एंड आप अभी देखोगे यह फरक एंड आप कुछ समझ जाओगे कि यह इतना इंपॉर्टेंट लगार टर्टल का फूड देखने वाले है और समझने वाले हैं इसका वाल्यू पहले बेबी टर्टल यह अल्रडी मेरे पास कुला हुआ पैकेड है विकाज हमारे जो तैनोस भाई है यही खाते है ठीक है आजब यह हमारा बेबी टर्टल का फूड है पहला चीज यह है कि यह इतना पतला इसलिए है बिकार्ज शाप्स में बेबी टर्टल्स को वर्म्स कि लाए जाता है और यह हमारा फूड पतला होने के वज़े से वर्म्स समझके फटा-फट कहा लेते हैं टर्टल्स दूसरा यह जो वाइट वाला है इसमें प्रोटीन मैटर है ठीक है ग्रीन वा अब चलो अडल्क टर्टल देखते हैं इसमें भी अगर आप देखोगे तो यह डार्क ग्रीन लाइट ग्रीन और वाइट कलर का अलग-अलग है आपको इसमें क्लियरली पता चलेगा यह क्याल्शियम है विट्स प्रोटीन यह अलगे मैटर और यह वेजटीबल मैटर अब बाजी तरकारी अलगे अलग-अलग टाइप के अलगे और क्याल्शियम है यह युनीकनेस है ज्यादातर जो मार्केट में आपको मिलता है वह सब ग्रीन कलर का स्पिरुलीन वाला मिलता है और सिर्फ पिरुलीन आपके टर्टल के लिए बस नहीं होता क्योंकि कुद्र वह चोटे मचलियों से लेके, इंसेक्ट से लेके, कीडे मकोड़न से लेके, बहुत सारे चीज खाता है और उनको ज़रूरी होता है गुट कॉलिटी प्रोटीन, अगर चोटे में है तो जाधा प्रोटीन, बड़े में कम प्रोटीन, जाधा वेजटबल मैटर बिकॉज प् food baby turtle and adult turtle market में आज के डेट में सबसे best quality का है नव इसमें ingredients very good quality okay and handmade सोच समझ के बनाते हैं हम लोग proportions calcium to vegetable matter, algae, protein correct proportions में है ताकि आपके turtle को best nourishment मिले okay so हमारा टर्टल फूड बेस्ट हुआ ना अब आपको अपने टर्टल को अगर बेस्ट खिलाना है तो यह रहा enjoy हुआ आप झापने के रहागा है